नमस्कार साथियों, वार्षिक परीक्षा 2023-24 कक्षा पाँचवीं के लिए गणित का जो पेपर है हिंदी मीडियम के लिए वो यहाँ पे इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो इस बार आपका टोटल पेपर है वो साठ नंबर का रहेगा, टोटल क्वेश्चन नंबरों की संख्या है वो चौबीस रहेगी और यहाँ पे, पे, पे जो पेपर है आपका वो सेट डी है वो आने वाला है। तो चलिए अपन सारा पेपर यहाँ पे देख लेते हैं। पेपर स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और आपको अगर ये पेपर चाहिए तो हमारा ऐप का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। वहाँ पे आपको जो पेपर वाला फोल्डर है उसमें आपको एमपी बोर्ड का अलग से पेपर मिल जाएंगे, जहाँ पे आप इनको देख सकते हैं भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे और सभी प्रश्नों को एक एक करके हम यहाँ पे हल करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, एक मोटर बोट एक घंटे में चौबीस किलोमीटर चलती है तो पाँच घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। अब देखिए यहाँ पे एक घंटे में कितना चल रही है वो चौबीस किलोमीटर, तो पाँच घंटे में कितना चलेगी, तो चौबीस को हम पाँच से गुणा करेंगे तो चार पंजे बीस का जीरो हासिल की दो, पाँच दूनी दस और दो बारह और एक तेरह, एक सौ तीस किलोमीटर है वो चलेगी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर रहेगा भाई। देखिए समकोण की एक तिहाई माप है वो कितनी होती है। समकोण कितना होता है भाई, नब्बे डिग्री, इसका एक तिहाई मतलब एक बटा तीन, तीन को तीन से काटा तो नब्बे डिग्री है मतलब तीस डिग्री बन गया। तो यहाँ पे तीस डिग्री है वो सही आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। ऐसा ही आपको एग्जाम में करना है। तो सारे पेपर दोस्तों आपको हमारे ऐप पे मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाइए फटाफट डाउनलोड करें और अपने दोस्तों को भी भेजें ताकि आपके सभी फ्रेंड है वो पूरा पेपर देख सके जो आपका एग्ज़ाम को आने वाला है। आपका पेपर है दोस्तों वो कब लगेगा, सात मार्च को आपका गणित का पेपर लगेगा और छः मार्च को आपका कौन सा पेपर लगेगा, हिंदी का पेपर लगेगा। तो हिंदी का पेपर भी मैं आपको बता दूंगा भाई, और सारे पेपर वहाँ पे अपलोड हो गए हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए किस आकृति का क्षेत्रफल सबसे कम होगा। तो देखिए क्षेत्रफल आकृति के बेस पे हमें देखना है यहाँ पे। तो ये क्वेश्चन है वो आप लोगों के लिए छोड़ा जाता है, आकृति वाले क्वेश्चन वो आप खुद से इसकी प्रैक्टिस करना भाई, ठीक है, और कमेंट भी कर देना क्या इसका आंसर है। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है, एक बटा चार में कितने एक बटा आठ समाहित है। देखिए यहाँ पे ये कह रहा है कि एक बटा जो चार है उसमें कितने एक बटा आठ है वो समाहित है। देखिए एक बटा आठ का मतलब हो गया कि एक बटा आठ यहाँ पे मैंने लिखा, ठीक है। अब एक बटा चार के अंदर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो देखिए एक बटा चार को अगर मैं इंटू एक बटा चार करूँ या फिर एक बटा चार प्लस एक बटा चार इस प्रकार से करूँ मैं, तो मैं कर सकता हूँ एक बटा चार प्लस एक बटा चार।
तो यहाँ पे कितना आ गया, लघुत्तम तो चार आ रहा है, यहाँ पे एक आ गया प्लस एक आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से मैं कितना करूँगा, यहाँ पे एक फिर एक किया, फिर एक किया, फिर एक किया, मतलब आठ तक पहुँचा हूँ मैं कुल मिला के, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, तो ऊपर आठ बन जाएगा, नीचे चार बन जाएगा। तो कितना हो गया, दो बटा एक, मतलब उल्टा हो गया। तो कुल मिला के ऐसी कंडीशन कितनी बन जाएगी हमारी, दो। आगे देखिए यहाँ पे पैटर्न की अगली संख्या आपको बतानी है। तो यहाँ पे देखिए पैटर्न आपका पहला कौन सा दिया गया है, एक, फिर लिख दिया है चार, फिर लिख दिया है नौ, फिर लिख दिया है सोलह। तो देखिए यहाँ पे एक का स्क्वायर कितना होता है, एक यहाँ पे है, दो का स्क्वायर कितना होता है, दो यहाँ पे है, तीन का स्क्वायर तीन का कितना होता है भाई, नौ, चार का स्क्वायर चार सौ सोलह होता है। अब यहाँ पे पाँच का स्क्वायर आएगा मतलब पच्चीस। तो देखिए यहाँ पे पच्चीस कहाँ भाई, ये रहा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाता है। आगे देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से किस आकृति को मोड़कर घन बनाया जा सकता है। तो कौन सी आकृति है जिसको मोड़कर हम घन बना सकते हैं? तो देखिए यहाँ पे ये आकृति है, इसको नहीं बना सकते, इसको भी नहीं बना सकते। अब यहाँ पे देखिए ये वाली जो आकृति है, इसके देखिए यहाँ पे दो ये जो डंडे हैं इनको मैं काटूँ यहाँ पे, ठीक है। एक को मैंने यहाँ पे फिट कर दिया और एक को मैंने यहाँ पे फिट कर दिया, तो कुल मिला के किस प्रकार से बन गया, ये इस प्रकार से बन गया आपका, ठीक है। तो ये मेरा क्या बन गया, घन आकृति बन गई। जबकि इसमें तो एक डब्बा पहले ही खा लिए और वैसे भी आयत बनेगा, इसमें काट के लगा नहीं सकता मैं। तो यहाँ पे पहली ही आकृति ऐसी है जिसको हम घन बना सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए रहेगा भाई, ठीक है। देखिए एक सेंटीमीटर जो मीटर का कौन सा भाग होता है, तो देखिए एक मीटर में कितने सौ में, देखिए एक मीटर की बात करूँ मैं, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो अब यहाँ पे ये कह रहा है कि एक जो सेंटीमीटर है वो मीटर का कौन सा भाग है, तो सौ गुना भाग है भाई। कौन सा है, सौ गुना भाग है, क्योंकि एक को मैं सौ से गुणा करूँगा जब जाके मीटर बनेगा, तो एक कौन सा भाग हो गया मेरा, सौवा भाग हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है, बत्तीस मीटर बाड़ की लंबाई वाले वर्गाकार खेत की एक भुजा की लंबाई बताइए। प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे वर्ग की बात करें तो वर्ग क्या होता है भाई, इस प्रकार से हम मान के चल सकते हैं ये वर्ग है। अब वर्ग की क्या होती है भाई, प्रत्येक जो भुजा होती है, क्यों प्रत्येक भुजा क्या होती है, समान होती है, ये तो आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पे एक अगर बत्तीस है तो दूसरी भी बत्तीस होगी, तीसरी भी बत्तीस होगी और चौथी भी बत्तीस होगी, ठीक है। तो इस कुल मिला के क्या कह रहा है कि खेत की एक भुजा की लंबाई बताइए। बत्तीस मीटर बाड़ की लंबाई वाले, इसकी लंबाई कितनी है, बत्तीस है, और इसकी एक दूसरी बाड़ की लंबाई बतानी है खेत की, बाड़ की लंबाई वाले वर्गाकार खेत की बत्तीस मीटर बाड़, यानी कि ये इसकी बाड़ लगी हुई है बत्तीस मीटर की, तो खेत की एक भुजा की लंबाई बताइए, खेत की कोई भी भुजा तो वो बत्तीस ही रहेगी भाई, ठीक है, क्योंकि वर्ग है, वर्ग की सारी भुजाएं बराबर होती है। आगे देखिए यहाँ पे एक सौ अस्सी में किस संख्या से गुणा करें कि वह नौ सौ प्राप्त हो जाए, तो एक सौ अस्सी है भाई, इसको क्या करना है हमें नौ सौ बनाना है। तो नौ सौ बनाने के लिए अगर मैं इसको पाँच से गुणा करके देखता हूँ पहले, जीरो आठ पंजे चालीस का जीरो हासिल की चार, पाँच एक पाँच और चार नौ, नौ सौ आ गया ना। तो किससे गुणा किया हमने इसको, पाँच से, इसलिए पाँच से एक सौ अस्सी को मैं गुणा करूँगा तो मेरा बन गया भाई नौ सौ। तो ये मेरा सही आंसर हो जाता है। आगे देखिए दो सौ पाँच पैसे को रुपये में बदल लिखते हैं अपन, तो एक रुपये में कितने पैसे होते हैं भाई, सौ पैसे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो सौ पाँच में अगर मैं सौ का भाग देता हूँ तो कितना आएगा मेरा, टू पॉइंट जीरो फाइव पैसे। तो टू पॉइंट जीरो फाइव पैसे कहाँ है, ये रे टू पॉइंट जीरो फाइव पैसे, तो ये मेरा रुपया सही आंसर बन गया भाई। अब देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न है आपको, अनु रीता एवं मनु ने क्रमशः पंद्रह सात सौ अड़तालीस, बारह छः सौ पच्चीस और एक हज़ार नब्बे रुपये एकत्रित कर सरकारी बैंक में जमा कराए। उनके द्वारा बैंक में कुल कितनी राशि जमा कराई गई। ये प्रश्न आपका तीन नंबर का है, मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है, जोड़ करना है भाई, और कुछ नहीं करना। इसके बाद दूसरा है बारह छः सौ और पच्चीस, और तीसरा है एक डबल जीरो और नौ जीरो। ये लो भाई इनको जोड़ लीजिए, आठ और पाँच कितना हो गया तेरह, तेरह का तीन हासिल की एक यहाँ पे हमने लगा ली है, नौ और एक दस हो गया, दस से चार चौदह और पंद्रह और एक सोलह का छः हासिल की एक यहाँ पे लगा ली है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये कितना हो गया छः, छः और एक ये सात, सात सात चौदह का चार हासिल की फिर एक लग गई। अब यहाँ पे पाँच और दो सात और एक आठ बन गया, यहाँ पे एक दो तीन, ये तीन, मतलब अड़तीस हज़ार चार सौ तिरसठ रुपये टोटल उन्होंने जमा कराए हैं। ये सही आंसर आ गया भाई, ठीक है। बाकी वैसे भी देख सकते हैं आप, देखिए पंद्रह और दस पच्चीस, पच्चीस और दस पैंतीस तो ऐसे ही निकल गए। अब सात सौ इसमें, छः सौ इसमें, नब्बे इसमें, इनको भी जोड़ेंगे तो ये हमारा आगे बढ़ जाएगा। देखिए दिए गए चित्रों में समकोण, न्यूनकोण और अधिक कोण की संख्या है वो आपको यहाँ पे लिखनी है। ये भी आपका तीन नंबर का है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे न्यून कोण, कौन सा न्यून कोण। तो न्यून कोण देखिए यहाँ पे ये डिग्री है और ये डिग्री है, वो क्या है हमारा न्यून कोण है। आप इसको मान दे सकते हैं यहाँ पे अगर मैंने दिया ए बी और सी, तो ए और बी तो क्या है न्यून कोण है, और ये वाला अगर मैं इसको इस प्रकार से बनाता हूँ ये, तो ये नब्बे डिग्री से अधिक जा रहा है मेरा ये वाला, देखिए ये कोण, ठीक है, नब्बे डिग्री ऐसे होता तो ये वाला जो कोण रहेगा बी वाला, ये तो क्या है मेरा अधिक कोण है, क्या है मेरा अधिक कोण है। बाकी ये और ये दोनों मेरे न्यून कोण है, समकोण इसमें कोई भी नहीं है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे अगला है, यदि एक वर्ग इकाई हो तो दी गई आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यदि एक वर्ग इकाई हो, मतलब इसकी इकाई क्या है, एक है भाई, ठीक है। अब ये दो खाने हैं वो मैं यहाँ पे चिपका देता हूँ मान लीजिए, ठीक है। अब दो खाने यहाँ पे चिपका दिया तो कुल मिला के एक प्रकार का आयत की समान आकृति बन गई है, ठीक है। अब आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, तो एक गुणा एक करके आप लिखेंगे भाई। आगे देखिए स्कूल, एक स्कूल में प्रत्येक कालखंड पैंतालीस मिनट का होता है।
मतलब कुल मिला के आपके जो क्लास होती है स्कूल में, तो एक क्लास पैंतालीस मिनट की होती है। ज्ञात कीजिए कि एक कालखंड एक घंटे का कौन सा हिस्सा है। अब एक घंटे में कितने मिनट होते हैं भाई? साठ मिनट। और ये कितना है भाई? पैंतालीस है। इसका हिस्सा पूछा गया है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको हाँ, या तो इसको एक बटा सौ लगा सकते हैं या फिर साठ का एक बटा पैंतालीसवां हिस्सा हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पे लगाया हमने पाँच से, तो पाँच बारह पंजे साठ और पाँच नौ पैंतालीस, फिर यहाँ काटा तीन और तीन चौक बारह, तो चार बटा तीसरा हिस्सा ये है भाई। कितना? चार बटा तीसरा हिस्सा रहेगा, है ना। देखिए दिए गए वर्ग में इक्कीस से उनतीस तक की संख्याएं ऐसे भरे जिसमें प्रत्येक पंक्ति का योग है वो पिचहत्तर हो जाए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, पिचहत्तर करने के लिए देखिए यहाँ पे चौबीस है और यहाँ पे बाईस है, चार दो कितना हो गए छः, और दो और दो कितना हो गए चार, छियालीस हो गए। अब छियालीस को अगर मैं पिचहत्तर में से हटाता हूँ मैं, तो इसको मैं एक बार हटाता हूँ यहाँ से और पिचहत्तर में से डिवाइड करता हूँ, वो संख्या मेरी कहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे मैंने लिखा पिचहत्तर, ठीक है। अब पाँच में से छः जाएंगे नहीं, एक उधार लिए पंद्रह, पंद्रह में से छः गए तो कितना आ गए नौ, यहाँ पे कितना बच गया अब छः, तो छः में से चार गए तो कितने बच गए दो, तो इस संख्या में क्या आ जाएगा यहाँ पे उनतीस आ जाएगा भाई, ठीक है। ऐसे ही देखिए यहाँ पे बाईस तो ये रहा, यहाँ पे बस दो बढ़ गया। अब पहले चौबीस था, यहाँ पे छब्बीस हो गया, तो छियालीस की जगह अड़तालीस मान लीजिए, इसको दो कम कर लेंगे यहाँ पे सत्ताईस मेरा आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये भी हो गया, ये भी बढ़ गया, अब इसको बढ़ाना है ऊपर वाले को, ठीक है। तो पच्चीस और सत्ताईस है, पच्चीस पच्चीस कितने हो गए पचास और दो बावन। अब पिचहत्तर में से अगर मैं बावन को हटाता हूँ तो कितने बच गए भाई तीन, और यहाँ पे दो तेईस, तो इस वाले में कितना आ जाएंगे मेरे तेईस आ जाएंगे, ठीक है। अब देखिए तेईस दूना छियालीस और एक सैंतालीस हो गया मेरा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा मेरा अट्ठाईस आ जाएगा। इक्कीस से और उनतीस के बीच की संख्याएं लिखनी है हमें, ये भी ध्यान रखना है। छब्बीस दूना बावन सत्तावन और चौवन हो गया। अब यहाँ पे चौवन दो संख्याएं बढ़ा लेता हूँ तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। अट्ठा एक मिनट, यहाँ पे पच्चीस नहीं आएगा, इसको मैं काटता हूँ एक बार क्योंकि यहाँ पे अट्ठाईस लिखा गया है नीचे, ठीक है। तो अट्ठाईस और छब्बीस, आठ अच्छा चौदह का चार हासिल की एक, दो दो चार एक पाँच, चौवन हो गया। अब पिचहत्तर में से इसको माइनस करूँगा तो एक और यहाँ पे दो इक्कीस, तो इसमें आ जाएगा मेरा इक्कीस। ये पूरी संख्याएं बन गई, एक जगह उनतीस आएगा, एक जगह सत्ताईस, एक जगह इक्कीस, एक जगह अट्ठाईस, एक जगह तेईस, ठीक है। चलिए आगे देखता हूँ। यहाँ पे एक निर्माणाधीन घनाभ के आकार के कमरे की छत को छोड़कर उसकी सतहों की संख्या बताइए। देखिए घनाभ पूछा गया है, ठीक है। घनाभ में क्या होता है, ये मान लीजिए घन आपका, इस प्रकार से आपका कमरा बनेगा भाई, ठीक है। इसमें एक छत ये आ गई, एक ये आ गई, एक ये आ गई, इस प्रकार से बनेगा। अब ये कह रहा है कि इसको हटा दीजिए ऊपर का, ठीक, उसको हटा दिया तो आप अपने कमरे में देखेंगे कि कितने होते हैं भाई, दो तो दोनों साइड हो गई, एक दो, ठीक है, फिर दोनों साइड ये हो गई चार पाँच, ठीक है, और एक नीचे का हो गया पाँच और एक ऊपर का हो गया छः। इस प्रकार से छः होता है तो एक को हटा दिया तो मैंने कितने बच गए, पाँच, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे रुचि की लंबाई एक पॉइंट वन फाइव मीटर है, वह एक सौ छप्पन सेंटीमीटर से कितनी कम है, तो एक पॉइंट पाँच का मतलब हो गया एक सौ पंद्रह सेंटीमीटर उसकी, ठीक है, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि एक सौ छप्पन से एक सौ पंद्रह है वो कितना कम है, तो छः में से पाँच गया तो एक, यहाँ पे बच गया चार, इकतालीस सेंटीमीटर कम है भाई, ठीक है। इस प्रकार से आप करेंगे। अगला देखिए यहाँ पे अगला है अस्सी वर्ग मीटर क्षेत्रफल वाले आयत की चौड़ाई वो आठ मीटर है, तो आयत की लंबाई की माप हमें ज्ञात करना है। तीन नंबर का प्रश्न है भाई। अस्सी क्या इसका क्षेत्रफल है, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। अब यहाँ पे कह रहा है चौड़ाई आपको दे दी गई है आठ और ये लंबाई हमें पूछा है, ये एक्स एक्स मान लीजिए, तो यहाँ पे आठ को आठ से काटा दस आ गया, तो एक्स का मान कितना आ गया दस, मतलब यहाँ पे लंबाई कितनी आ गई मेरी दस मीटर। ये मेरा सही आंसर हो गया, ठीक है, दस है भाई ये, ठीक है, ये बराबर दस है ना। आगे देखिए एक डिब्बे में चौबीस किताबें पैक की जा सकती है, ऐसे कुल कितने डिब्बों में पाँच सौ छिहत्तर किताबें पैक की जा सकती है। तो देखिए एक डिब्बे में क्या कह रहा है, चौबीस किताबें रख सकते हैं अपन, ठीक है भाई। तो ये कह रहा है कुल कितने डिब्बों में पाँच सौ छिहत्तर किताबें रखेंगे, तो पाँच सौ छिहत्तर में मैं चौबीस का भाग दूंगा, ठीक है। अब चौबीस का नहीं दे सकता तो आ, क्या करेंगे अपन, बारह का दे लेते हैं, बारह दूना चौबीस, ऊपर का ऊपर का देना है तो बारह एम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तेरह छत्तीस, बारह सौ अड़तालीस, ठीक है। अड़तालीस के बाद कितने बच गए हमारे, अड़तालीस उनचास पचास, दो तो वो सात एक नौ, नौ और एक छियानवे, छियानवे बचेगा तो बारह पाँच साठ, पाँच इक्यानवे बहत्तर, बारह सात चौरासी, बारह घंटे छियानवे, आठ आ गए भाई, ठीक है। अब इसको दो से काटा तो ये कितना आ गया चौबीस। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, एक डिब्बे की वैसे भी हमने पूछा था भाई एक पे किया जा सकता है चौबीस, तो ये कह रहा है कि पाँच सौ पाँच सौ छिहत्तर किताबें पे की जा सकती है, ऐसे कितने डिब्बों की आवश्यकता पड़ेगी, ये तो हमने सिद्ध कर लिया इसको। अब हम क्या करेंगे, पाँच सौ छिहत्तर इंटू चौबीस कर लेंगे, ठीक है, वो आपके क्या हो जाएंगे, पूरे डिब्बे आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे भागफल और शेषफल हमें ज्ञात करना है, तो भागफल और शेषफल ज्ञात करना है तो हमें क्या करना है, तेईस का भाग दे रहा है ये, तो तेईस का भाग दीजिए, तेईस एकम तेईस, फिर यहाँ पे नौ उतारा, नौ में भाग नहीं जा रहा, फिर जीरो उतारा, फिर पाँच उतारा। अब तेईस का पहाड़ा आना चाहिए आपको, तेईस एकम तेईस, तेईस दूना छियालीस, तेईस तीन उनहत्तर, ठीक है। अब तेईस के बाद उनहत्तर के बाद तो ऊपर चला जाएगा, तो तेईस तीन उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। अब पाँच में से नौ जाएंगे नहीं, पंद्रह में से नौ गए तो छः, यहाँ पे बच गया मेरा कितना आठ, आठ में से छः गए तो दो, मतलब छब्बीस, मतलब अभी एक बार भाग और जा रहा था मेरा, क्योंकि यहाँ पे छब्बीस बचे हैं जबकि मेरा एक बार भाग जा रहा था। तो इस प्रकार से मैं तेईस से कम तेईस यहाँ पे करूँगा और तीन था ना, तेईस चौक करूँगा यहाँ पे चार बार, ठीक है। तो यहाँ पे दो नौ, बानवे बार गया, तो शेषफल कितना बच गया भाई, शेषफल कितना बच गया बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, तीन, तो तीन तो मेरा शेषफल बच गया और भागफल कितना आ गया मेरा एक सौ चार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बड़े प्रश्न और आ जाते हैं आपको, ये देखिए यहाँ पे, तो ये पूरे प्रश्न पत्र आपको इसी प्रकार से करना होगा, ये वाले आपको खुद को करना है भाई, ठीक है। देखिए एक व्यक्ति ने चार दर्जन स्टील बोतल अट्ठारह हज़ार रुपये में खरीदी, उसके द्वारा खरीदी गई बोतलों की प्रति बोतल कीमत हमें ज्ञात करना है। अब देखिए चार दर्जन, एक दर्जन में कितने होते हैं बारह, तो बारह चौक अड़तालीस उसने खरीदी है, कितने रुपए की, एक आठ जीरो जीरो जीरो, अड़तालीस बोतलें हैं, उसने अट्ठारह सौ हज़ार की खरीदी है। तो काट लीजिए भाई यहाँ पे अड़तालीस को अगर मैं काटूँ, दो से काटा मैंने तो ये आ गया चौबीस, ये आ गया नौ हज़ार, ठीक है। अब कितने से कटेगा भाई, तीन से कटेगा, तीन तिया नौ और तीन आठ चौबीस, मतलब तीन हज़ार आ गया ऊपर और आप नीचे आ गया आठ। आगे करता हूँ मैं तीन हज़ार बटा आठ, अब आठ से काटता हूँ, कटता है क्या, आठ तिया चौबीस, छः बच गया, यानी कि साठ हो गए, आठों साठू छप्पन, फिर चार बच गया, आठ पंजे चालीस, यानी कि सैंतीस सौ पचास जो बोत खरीदे हैं बोतल, वो इतनी इसकी हो जाएगी भाई, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे एक आयताकार लंबाई और चौड़ाई क्रमशः दस सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर है। आयत को पूरा ढकने के लिए चार वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल के कितने डाक टिकटों की आवश्यकता होगी। तो देखिए पूरा उसको ढका जा रहा है, ठीक है। तो उसको ढकने का मतलब गया उसका परिमाप पूछ लिया गया हमें, कितना परिमाप, ठीक है। अब परिमाप के लिए हम क्या करेंगे, आयत का परिमाप क्या होता है भाई, लंबाई टू ब्रैकेट, दोबारा बता दो, टू ब्रैकेट लंबाई प्लस चौड़ाई। लंबाई कितनी है दस, चौड़ाई कितनी है आठ, आठ और दस कितने हो गए अट्ठारह, अट्ठारह को दो से गुणा किया छत्तीस, तो छत्तीस क्या आ गया मेरा, उसका पूरा क्या आ गया क्षेत्र, वो आ गया आयत का परिमाप आ गया। अब कह रहा है कि ढकने के लिए चार वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल के कितने डाक टिकटों की, अब यहाँ पे क्षेत्रफल भी पूछ लिया है, ठीक है। अब क्षेत्रफल क्या निकालेंगे अपन, अस्सी हो गया, ये तो अस्सी हो गया। अब यहाँ पे एक तो क्षेत्रफल अस्सी आ गया और एक परिमाप कितना आ गया थर्टी सिक्स आ गया। अब आपको क्या करना है, टिकटों की आवश्यकता क्षेत्रफल के, तो क्षेत्रफल के टिकट तो कितने आ गए ये, अब इसमें मैं चार का भाग दूंगा तो बीस, तो बीस टिकटों की आवश्यकता इसमें हमें पड़ेगी। आगे देखिए दो सौ किलोग्राम शक्कर की कीमत चौरासी रुपये है, पंद्रह सौ किलोग्राम शक्कर की कीमत ज्ञात कीजिए। देखिए भाई दो सौ की कीमत कितनी है चौरासी, तो पहले हम एक की निकालेंगे, इसमें हमने 200 का भाग देना है, ठीक है। तो जीरो से दो जीरो कट गया, फिर मैंने इसको भाग दिया, दो चौकू आठ और दो दूनी चार, मतलब बयालीस रुपये क्या आ गया, एक किलो की कीमत आ गई। अब ये कह रहा है 1550 किलोग्राम शक्कर की कीमत है, वो हमें बताना है, ठीक है। तो अब कितना आ गया था, 1550 गुणा बयालीस, जीरो को ऐसे कैसे रख दो, पाँच दूनी दस का जीरो हासिल की एक, पाँच दूनी दस ग्यारह का एक हासिल की एक, दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ दस। फिर मैं इसको चार से गुणा करूँगा, ठीक है, चार से गुणा करूँगा तो यहाँ पे एक जीरो यहाँ का था वो यहाँ पे रख दूँगा, चार एकम चार, चार तीन बारह, तो ये बारह हज़ार चार सौ रुपये आ जाएंगे भाई, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे ये रफ कार्य आ गया। अब तो आपके लिए रफ पेपर मिलेंगे दो इस प्रकार से। तो ये पूरा पेपर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, एक दो प्रश्न छोड़ के। तो ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो ये पूरा पेपर मैंने बता दिया और पूरा पेपर आपको हमारे ऐप पे मिल जाएगा, जहाँ से आप इसको देख सकते हैं, कभी भी पढ़ सकते हैं, अपने हिसाब से जूम वगैरह करके अपने एक एक प्रश्नों को वापस से हल करके देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले पेपर के साथ, धन्यवाद।